राम राम दोस्तों, लीजिए मैं फिर से हाजिर हूँ एक और रेसिपी के साथ। आज मैं लेकर आई हूँ नन्हे मुन्ने achari aaloo ki sabji. ये बहुत ही टेस्टी सब्जी है। इसके लिए मैंने छोटे छोटे से आलू लिए हैं जो आजकल सर्दियों में बहुत मिलते हैं, बेबी पोटैटोज़ बोलते हैं जिनको। चालीस के करीब ये आलू हैं। हाई फ्लेम पर दो विसिल लगवाई हैं मैंने और ये बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। आप अपने आलू की क्वालिटी के अकॉर्डिंग एक विसिल, दो विसिल, तीन विसिल चेक करके लगवाएं और छील लें इसको। अब हम तैयार करते हैं अचारी मसाला। इंडक्शन पर कढ़ाई रखकर दो साबुत लाल मिर्च, थोड़ा सा मेथी दाना, एक बड़ा चम्मच साबुत धनिया, एक चम्मच सौंफ, एक चम्मच जीरा और आधा चम्मच राई। इन सबको हमने एक साथ डाल दिया है और ड्राई रोस्ट कर लेंगे हम। दो से तीन मिनट ही लगेंगे, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। रोस्ट करके हम इसे ठंडा करके ग्राइंड कर लेंगे, पाउडर बना लेंगे। अब हमने दोबारा से कढ़ाई रखी है और इसमें हमने डाला है सरसों का तेल। ये पहले से मैं स्मोकी हॉट कर चुकी हूँ। इसमें मैं डाल रही हूँ कलौंजी, जो अचार के लिए बहुत ज़रूरी है, और हींग। आप सरसों का तेल ना इस्तेमाल करना चाहें तो कोई और ऑयल इस्तेमाल कर लें, पर असली मज़ा सरसों के तेल के साथ आएगा। एक बड़ा प्याज हमने चॉप कर लिया है बहुत बारीक बारीक। आपके छोटे साइज़ के हों तो दो या तीन ले सकते हैं। मेरा काफ़ी बड़े साइज़ का प्याज है। इसे हम भून लेंगे, तीन चार मिनट ही भूनेंगे क्योंकि हमने प्याज का कलर नहीं चेंज करना है, बस कच्चापन ही निकालना है। प्याज काफ़ी भुन गया है। अब हम इसमें डाल देंगे अपना लहसुन और अदरक। काट कर, पीस कर, कद्दूकस करके पेस्ट बना के जैसे डालना चाहें डाल सकते हैं। अब ये डालकर भी हम एक दो मिनट के लिए भून लेंगे, इसका भी कच्चापन निकल जाए। जब तक ये भुनता है हम एक छोटे साइज़ की शिमला मिर्च और दो मीडियम साइज़ के टमाटर को पीस लेंगे। ये धोकर काट लिए हैं और मिक्सर में इनका पेस्ट बना लिया है। अब ये हमारा प्याज, लहसुन, अदरक अच्छे से भुन चुका है। इसमें हमने डाल दिया है अपना अचारी मसाला, जो कि हमने पहले ड्राई रोस्ट किया था। इसे डालकर भी हम दो तीन मिनट के लिए भून लेंगे। इसे डालते ही बहुत ही बढ़िया खुशबू आनी शुरू हो गई है।
अब ये भी हमारा भुन चुका है, दो तीन मिनट हो गए हैं। इसमें अब हम डाल देंगे प्याज सॉरी, टमाटर और शिमला मिर्च जो हमने पीसे थे वो। ये हम अच्छे से अपने जार में से निकाल लेंगे सारा और इसमें डाल देंगे। इसे भी अब हमने चार पाँच मिनट भूनना है। सब कुछ बहुत अच्छे से भूनना है। जितने अच्छा से आपका भुनेगा उतनी ही आपकी सब्जी टेस्टी बनेगी। मैं बार बार कहती हूँ और मैंने बहुत सारी सब्जी की रेसिपीज़ डाली हैं, आप और भी देख सकते हैं मेरे चैनल पर। अब ये हमारा मसाला काफ़ी भुन गया है। देखिए कलर भी चेंज होना शुरू हो गया है। इतना भूनेंगे कि एकदम से घी छोड़ दे। और अब ये देखिए इसने घी छोड़ दिया है और ये अच्छे से भुन गया है। अब हम इसमें डालेंगे दही। फेंटा हुआ दही है, दो तीन चम्मच है, बड़े चम्मच। अच्छे से फेंट लिया है। ये फट ना जाए इसके लिए आप गैस ऑफ कर सकते हैं। ये हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, फिर हम अपनी गैस को ऑन कर लेंगे ताकि हमारा कर्ड फटे नहीं। सब कुछ बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है। एक दो मिनट के लिए भून लेंगे इसको भी हम। ये देखिए खूब अच्छे से भुन गया है ये। इसमें हम डाल देंगे हल्दी, नमक अपने स्वाद के अनुसार और कश्मीरी लाल मिर्च। याद रखिए हमने दो साबुत लाल मिर्च भी डाली थी, तो मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। मैंने कश्मीरी लाल मिर्च ही डाली है, ये ज़्यादा तीखी नहीं होती है, रंग ही आता है इसका ज़्यादा। इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा सा पानी डालकर इसको भूनने के लिए रख देंगे ताकि सब कुछ बहुत अच्छे से मिक्स हो जाए, मसाला अच्छे से सॉफ्ट हो जाए और बढ़िया सा भुन जाए। जिस कटोरी में मैंने दही फेंटा था उसी में ही थोड़ा सा पानी डालकर इसमें डाल दिया है, इसलिए वाइट वाइट पानी है ये। अब इसे हमने तब तक भूनना है जब तक हमारा सारा पानी सूख ना जाए और ये फिर से कढ़ाई ना छोड़ दे मसाला, ऑयल हमारा अलग ना हो जाए। इतना हमने इसको भूनना है। ये देखिए सात आठ मिनट हो गए हैं और ये अच्छे से भुन चुका है। कुल मिलाकर मसाला भूनने में मुझे बीस पच्चीस मिनट लग गए।
अब हम इसमें डाल देंगे अपने उबाले और छीले हुए बेबी पोटैटोज़। इसे डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे और थोड़ा सा पानी डालकर ढककर हमने इसको पकाना है ताकि सारा मसाला आलू पर भी अच्छे से चढ़ जाए, फ्लेवर आलू में भी अच्छे से आ जाए। अगर आप आलू को प्रिक करना चाहें तो कर सकते हैं, वैसे ये बहुत छोटे हैं इसलिए प्रिक करने की कोई ज़रूरत नहीं है। पानी भी डाल दिया है और ढककर हमने इसको पका लिया है। ये हमने ढककर सात आठ मिनट के लिए पकाया है। टोटल सब्जी बनने में, मसाला भुनने में, सब होने में आधे घंटे से ऊपर लग जाएगा। ये मसाले मसाले के लिए ही है, आलू उबालना और छीलना वो अलग है। देखिए अब पानी सूख गया है, घी छोड़ दिया है और ये सब्जी हमारी बिल्कुल तैयार है। इसे चपाती, परांठा, नान, राइस किसी के साथ भी आप सर्व कर सकते हैं, जिसके साथ आप इसे खाना पसंद करते हैं। तो कैसी लगी रेसिपी बताइएगा ज़रूर, ट्राई ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching my dear friends, thank you so much.